हेलो एवरीवन, बीपीएससी के द्वारा जो है एक बार फिर से आप सभी लोग के लिए जो है Objection का तिथि जो है विस्तारित किया गया है, यानी कि बढ़ा दिया गया है। यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं, आज ही का ये लेटर है, अभी अभी इसको रिलीज किया गया है बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद सर के द्वारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो कहा गया है इम्पोर्टेंट है। हालांकि आशा करते हैं कि आप सभी लोग जो है आंसर की को अब तक जितने भी कैंडिडेट जो है परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं सब लोग मिला लिए होंगे। तो इनका कहना है, ऊपर में इन्होंने मेंशन किया है कि ए और ई अब तक जितने पाली में भी एग्जाम हुआ है, ए और ई का जो है आंसर की अप, जो है अपलोड है वेबसाइट पे, वहाँ से जा कर के आपको मिलान कर लेना है। यानी कहने का मतलब आपका बी है, सी है, डी है, तो ए और ई को आंसर की को देखते हुए आपको मिलान कर लेना है। और मिलान करने के बाद पहले जो आपको जो है आपत्ति करने का, यानी कि जो है आपको डेट दिया गया था यहाँ पे सात नौ दो हज़ार तेईस से लेकर पाँच नौ दो हज़ार तेईस से लेकर के सात नौ दो हज़ार तेईस तक दिया गया था। और अभी इसको जो है समीक्षोपरांत पुनः दिनांक आठ नौ दो हज़ार तेईस से दिनांक ग्यारह नौ दो हज़ार तेईस तक जो है आपत्ति प्रमाणिक स्रोत साक्ष्य के साथ अपलोड किए जाने हेतु तिथि विस्तारित की जाती है। ईमेल अथवा स्पीड पोस्ट के माध्यम से किया गया आपत्ति जो है स्वीकार नहीं है, ये तो पहले भी कहा गया था और इस बार भी बोला गया है। तो सेम है, आपको दो तीन दिन का समय और मिल गया है, आठ नौ दस और ग्यारह, चार दिन हो गया सॉरी। तो आप लोग जो है सर्च कीजिए, खोजिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आपत्ति करना जो है अति आवश्यक है। जितना भी मार्क्स आप लोगों का आ रहा है आपत्ति, क्योंकि अगर क्वेश्चन का जो है आंसर गलत दिया गया है विभाग के द्वारा, तो उसको सुधार करने के लिए आपको आपत्ति ज़्यादा से ज़्यादा करना ही पड़ेगा, तभी जा कर के बीपीएससी जो है उस उस क्वेश्चन का जो है आंसर को चेंज कर पाएगी। अन्यथा अगर आप आपत्ति ही नहीं कीजिएगा तो जो पहले से दिया गया है वही का वही रह जाएगा। तो इसलिए आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इसको ए, कीजिए। और साक्ष्य के साथ कहने का मतलब है कि आपके पास जो भी किसी भी प्रकाशन का ऑथेंटिक बुक है उससे आप जो है क्वेश्चन को सर्च कीजिए, खोजिए और वहाँ पे अपलोड कीजिए। तो धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Bye bye.